जनाब ये उन दिनों की बात है जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान को अलग हुआ थोड़ा ही वक्त भीता था दोनों देशों में अलगतर है का माहुद था था अलगतर का संख़श्टा इसी दौरान 35-36 साल के कलाकार ने सवाल किया था क्या हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बटवारे के साथ साथ कला संस्कृति का भी बटवारा होगी है क्या संगीत के साथ सुरों में से चार हिंदुस्तान में हैं और तिन पाकिस्तान चलेगे नमस्कार आज मैं चंद्रेश से आपको हिंदुस्तानी शास्ती संजीत की एक बड़ी शक्सियत की कहानी सुना हुआ ये वही शक्सियत है जिन्होंने वो सवाल किया था उस्ताद अमीर खाम दरसल बटवाडे के बार दोनों देशों को अलग-अलग नियम खानून में बानने की कोशिश चली थी कहते हैं इसी दोरां पाकिस्तान में इस बात के भी प्रयास की लिए एक अलग किस्मती राश्री संस्किती मनाई जाए हंदोस्तान से अलगा पिस्म का संगीत तैयार करने की सोची जाए इसी सोच से नाराज होकर उस्ताद अमीर खान ने ये सवाल पूचा था अच्छा उस्ताद अमीर खान भारती इस्षास्ती संगीत के महान कराकारों में गिने जाते हैं उनकी पैदाईश 15 अगस्त 1912 पिता शामीर खान भेंडी बजार धराने से तालू लगती थी वे सारंगी और विविना के मशूर का लगा थे जाहिर है अमीर खान बच्पन से ही समीद सीखे लगती ज़रूर है कि गायन से पहले उन्होंने सारंगी की तालिम दी घर में हर श लोखने की बजाए उन्हें शास्ती गायन की तालिम दिनाने पर सोगती इसका असर यह हुआ कि जल्दी ही अमीर खान रंग मच में गाने दीरे दीरे सारंगी बजाना पिरकुरी छूट किया कहते हैं कि एक बार अब्दुल वहीद खान साहब ने अमीर खान को बतने मुए स कौलकाटा गया वहां पर उनोंने रेडियो के लिए रेकरदीं की और लोगों है उनकी गायकी को जम कर साथा कौलकाता ने थोड़ा समय बताने के बात उस्ताद अमीर खान मुंबई चले गया धीरे दीरे उस्ताद के गिल्ती उन शास्ती गायकों में होने जो गायकी नहीं चिंतन करते हैं एक-एक सुर में डूपते जाना और दुबोते जाना यहीं उनकी खासियत इस किस्ते की प्रमानिक्ता तो नहीं पता लेकिन इतना कहा जाता है कि इसी सुर्चिंतन की वजह से उस्ताद अमीर खान को अपनी गायकी से संज्छोते की आदत नहीं थी उन्होंने खयाल गायकी की उस परंपरा का सोच को भी पूरी तरह तोड़ा जिसमें कहा जाता था कि खयाल गायकी मेरे शब्दों का मनद्ट नहीं होता है भैरव, तोड़ी, केदार, ललित, मारवा, पूरिया, दरबाडी, मुल्तानी, पूरी, मारवा, रागिश्री, शुद्ध कल्यावन, शुद्ध सारंग जैसे रागों को गाने में उन्हें बहुत मजा आता था लेकिन नियम वही था कि पहले वो अपनी गायकी का मजा खुद लेते थी आम संगीर प्रेमियो की बीच में उस्ताद अमीर खान का नाम तब प्रचलित हुआ जब वो बैजु बावरा और जनक जनक पायर बाजे के साथ चुटते बैजु बावरा संगीर संगीर दिया था नौशाद साथ उन्होंने अपने रिस्त पर इस फिल्म में उस्ताद रामीर खान और पंडित डीवी पलुशकर से गायकी करपाई जो प्रयोग उस दौर में जब कर हीट हुआ बैजु बावरा में राग पूरिया धनाशी तोरी जैजेकार और राग देसी में आज गावतमान में रोल छूम के उस दशक के पसंदीदा गानों में शुमार रहे इस फिल्म की खाम्यादी के तुरंद बाद महान फिल्म नेमाता वीशांतराम फिल्म मना रहे थे जनक जन सब्सक्राइब पाए लबाग जिसमें संधीद दिया वसंत इस पील्म का ताइटन गीद गाया उस्ताध अमिर खार इन तोरो फिल्मों ने उस्ताव को आम संधीद प्रेमियों के बीच भी खुर्शोरत लाए उस्ताद अमीर खा की गायकी के दीवानों ने भारत रत्म लता मंगेशकर दीशुमार वो अपने पसंदी का शाथ की गायकों की खैरिस में हमेशा खासाथ का नाम बड़ी प्रमुक्ता से लेती है उनकी राय में उस्ताद अमीर ख से बाकाइदा भंड़ाकर संगीत सीखा था लता मंगेशकर के लिए ये कहा जाता है कि वो समय समय पर उस्ताद अमीर खान से संगीत की बारी के उपर बात करती थी यहां तर कि 60 के दशक में लता जी को ऐसा लगने लगा था कि जब वो उपर के सुलों में जाती है तो उनकी फिल्मी गायकी में जबरतस्त सुरीली बाक से किराने घराने के मश्रूर कलागारों में शुमार दूसरे भारत रखने पंडित भीम से जोशी थी उस्ताद अमीर खान की गायी रचनाओं में गुरू बिन ग्यान मन सुमिदत निस दिन तुमरो नाम लाज रखनी जियो मोरी साहिप, सतार, निरंकार, जैके दाता, तू रहीम, राम तेरी माया अपरमपार, मोहे तोरे करम पे आधार जग के दाता सुलनी जिये, आपको गायकी में उनकी कंभीरता का एसास आसानी से हो जाएगा कोलकाता फरवरी 1974, एक साड़क दुर्गत्मा में खासाप का इंतकाल हो गया था नमस्ते, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे इन वीडियोस को लाइक कीजिए, और फेस्बुक और ट्यूटर के जरिये भी आप हमसे जूट सकते हैं, थैंक्यू